जिस परकार से नैनीताल अपनी खुबसृती और विसम परस्तितियों के लिए जाना जाता है, ठीक उसी परकार से नैनीताल अपने एजुकेशन सिस्टम के लिए भी जाना जाता है। संपूर उत्राखंड में सिर्फ नैनीताल ही एक मात्र ऐसी जगा है, जहां से उत्राखंड के सबसे अच्छे और टॉप टैन रैंकिंग्स में गिने जाने वाले स्कूल और कॉलेजिस हैं, जहां इन सभी स्कूल और कॉलेजिस से देश के कई महान लोग पढ़कर आगे निकल चुके हैं, आज के एपिसोड में हम नैनीताल के टॉप फाइव स्कूल के बारे में जानेंगे, जिनके बारे में यहां कहा जाता है, कि यदि आपने अपने बच्चों को इन स्कूल और कॉलेजिस से पढ़ा लिया, तो समझो जैसे आपने अपने बच्चों का एक सुनहरा भविश्य बना लिया हो, लेकिन दोस्तों वीडियो में आगे बढ़ने से पहले, अगर आप नैनीताल में यूट्यूब चैनल पे पहली बार आए हैं, तो चैनल को सस्क्राइब करके बेले किन भी दबा दीजिए, नमबर वन, सेर्वूट कॉलेज, नैनीताल सहर का नमबर सेर्वूट कॉलेज के लिए एक बात बेहत परचलित है, कि यदि किसी ने अपने बच्चों का एडमिशन सेर्वूट कॉलेज में करा दिया हो, तो यहां से पढ़ने के बाद उनके बच्चे मेजर, कंणल और विद्यसों में साइंटिस्ट और इंजीनियर बनते हैं सेर्वूट कॉलेज का निर्माण 1889 में ब्रिटिस अंग्रेजों नहीं किया था, तब इसका नाम European Dyson Boys School हुआ करता था आज भी Amita बच्चन जब भी नेनीदाल आते हैं, तो वे इस स्कूल में जरूर जाते हैं, इसी के साथ साथ इस स्कूल में कई सूपरस्टार्स समय समय में आते रहते हैं, जिनका वेलकम यहां की स्कूल कम्यूनिटी करते रहती हैं जब अठारा सो उनतर के समय सेर्वूट कोलेज की स्थापना चल रहे थी, तब उसी के समकालिन आल सेंस कोलेज की भी स्थापना भी नैनिताल का यहां इंग्लिस मीडियम गल्स स्कूल अपनी बहतर पढ़ाई और एडवांस एजुकेशन सिस्टम के ले जाना जाता है लड़कियों के लिए बना यहां एक मात्र ऐसा कॉलेज है जो संपूर उत्राखन का रैंक वन लिस्ट पर आता है यहां से पढ़ी हुई लड़किया आज यहसे में जॉब करते हुए नजर आती हैं और आज इस स्कूल से पढ़ी हुई वो तमाम लड़किया आज अच्छे खासे गवर्मेंट जॉब पर कारिरत है नैनितल सहर के सेड़वूड कॉलेज और आल सेंस यह दोनों बॉइस और गल्स स्कूल नमर वन पर हैं जिन में सबसे अच्छी बात यह हो है कि यह दोनों स्कूल किलास थर्ड से लेकर बारत की एजुकेशन को स्टॉर्ड रखते हैं यहां किलास थर्ड में पढ़ा हुआ बच्चा जब बारवी में इन दोनों कॉलेज से बाहर निकलता है तो फ्यूचर इनके हातों में होता है बिटला विध्यामंदिर जो नमबर टू की रैंक में आने वाला एक इंगलिस मीडियम स्कूल है जो अंगरेजी सासनकाल में फिलेंडर स्मित कॉलेज की नाम से जाना जाता था इसका निर्मार कार 1870 में हुआ था जहां इसी स्कूल से महान हंटर जिम कॉर्बिट ने भी पड़ा था इसी के साथ नमबर टू में सैनिक स्कूल घोडाखाल भी आता है जो के भवाली के घोडाखाल में इस्तित है सैनिक स्कूल खोड़ाखाल अपने अनुसासन और बहतर स्टेडिक ले जाना जाता है जहां यहां से पड़े विध्यारती इंडियन आर्मी और फोर्सेज में अपना नाम कमा रहे हैं सैंग जोजेफ कॉलेज नैनिदाल की रैंक तीन में आने वाला एक स्कूल है जिसका निर्माण अंगरेजों ने 1888 में किया था यदि आपको कोई मिलकिया फिलम की याद होगी तो रिक्तिक रोशन इसी स्कूल के स्टूडेन बने थे जहां आप वीडियो में साब देख सकते हैं यहाँ भी एक बोर्डिंग स्कूल है जो ICSC और ISC बोर्ड से एफिलेटिड है नमबर फोर डॉन बोसको पब्लिक स्कूल डॉन बोसको पब्लिक स्कूल भी नैनिदाल का एक फेमस कॉलेज है जो नैनिदाल से हलदवानी रोट में इस्तित है इसी के साथ सार नमबर फोर में नैनिदाल का सबसे फेमस कॉलेज में से एक है नमबर फाइब सेंड जेवियर स्कूल सेंड जेवियर स्कूल जो की CBSC बोर्ड से एफिलेटिड है यहाँ नैनिदाल की आयार पाटा वाली रोट पर इस्तित है सेंड मेरी कॉनवेंट स्कूल की स्थापना 1878 में मदर सालिस्या नी की थी यह स्कूल गल्स से बेज रहे हैं जिसे पहले वेलीचली गल्स स्कूल के नाम से जाना जाता था अभी यहार रैमनी पार्क में इस्तित है जिसे अक्सर लोग रैमनी स्कूल से भी बुला लेते हैं दोस्तो इसके अलावा नैनी ताल का अमतूल से स्कूल और मोहन लाल सा बालिका विध्यवंदिर आदी है जहां आप अपने बच्चों को अपनी सहुलियत के अनुसार एडमिन्सन दिला सकते हैं दोस्तो अधिक जानकारी के लिए आप गूगल पर इन स्कूल्स की वेबसेट को चक कर सकते हैं जहां आप एडमिन्सन इंक्वारी से लेकर इंफरस्ट्रक्चर और बोर्ड संबन्तिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं ऐसे ही नैनी ताल और उत्राखन की महान काथाओं को जानने के लिए आप नैनी ताल मेन्या यूट्प चैनल को सस्क्राइब करें ताकि आगे आने वाली वीडियो से आप निरंटर अपडेटिट रह सकेंगे तो दोस्तों आज के एपिसोड में बस इतना ही मैं हूँ आपका दोस्त संदी फिर से मिलेंगे एक नई एपिसोड में तब तक के लिए नमस्कार दोस्तों